जनपद में मंगलवार को जिलासपताल सहित 40 केंद्रों पर 11,201 लोगों को कोवीट का वेक्सिनेशन किया गया जिसमें 1st डोज लेने वालों में 8,517 और 2,684 लोग शामिल रहें जिसके संबंद में एडिसनल स्यमो डॉक्टर नीरेश पांडे ने बताया कि मंगलवार को दो महिला तथा दो अभिवावक स्पेशल केंद्र पर वेक्सिनेशन किया गया है इसके अलावा जिलास्पताल, महिला जिलास्पताल, BRD Medical College, EMS और CSC वा PSC सहित 40 किंद्रों पर 11,201 लोगों को वेक्सिनेशन किया गया है एडिसनल सेमो ने कहा कि वेक्सिनेशन कराते समय कोरोना गाइडलाइन का पालन करे, मास्क लगाया तथा दो गज की दूरी बना कर रखे इस सम्मंध में गुरकपूर नीउस से बात करते हुए एडिसनल सेमो डॉक्टर नीरज पांडे ने कहा एडा पांडे लगा अबात ले लुक्टर ने लुक्टर आपकां हुए वह अवो जिलाया हुए रहा हुए उनके बूल, आपकां के वालना हुए हैं लूचल लूपर एक अग लूबिज है जिते हैं जेज़स्ट मृपजरो लूब लूब जिए रच्छार लूब सकत भी हैं लूबंडर लूबं़ लूब्गद, लूबंडर लूबंडरो आज खुल चालिस केंदरों पर वैक्सिनेशन हो रहा है इसमें महिला स्पेसल है अभी बावक स्पेसल है इसके अलावा वर्क प्लेस, सीडीसी है सब जनता से क्या है जनता से मैं यही कहना चाहूंगा कि जब वो बूत पर पहुंचें तो स्पेसल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें कोविट प्रोटोकॉल का ख्याल रखें प्राया यह देखने में आ रहा है कि कापी भीड हो जा रही है लोगों की बीच जो छे फिट का डिस्टेंस होना चाहिए वो मेंटेन नहीं हो रहा है कई लोग बिना मासके भी देखे जा रहे है तो कोविट प्रोटोकॉल का हमेशा ख्याल रखें वैक्सिन एक चीज है और कोविट प्रोटोकॉल एक चीज है हम दोनों ही बातें अपना कर कोविट से मुकाबला कर सकते हैं और इस से बच सकते हैं